जब स्पेन में ग्रह युद्ध शुरू हुआ, हिटलर और मुसोलीनी ने जनरल फ्रांसिसको प्रिंको के नेतरित वाली राश्ट्रवादी विद्रोहियों को सेये समर्थन दिया, वहीं सोवियत संग ने मौजूदा सरकार स्पेनिश गणराज्य का समर्थन किया 30,000 से अधि करने का अवसर के रूप में किया 1949 में राश्ट्रवादियों ने ग्रह युद्ध जीत लिया, फ्रैंको, जो अब ताना शाह था, द्वित्तिय विश्व युद्ध के दोरान दोनों पक्षों के साथ सौदे बाजी करने लगा, लेकिन अंतकनिश कर्ष नहीं निकला, उसने स्वैम सेवकों को जमन सेना के तहट पूर्वी मोर्चे पर लड़ने के लिए भेजा था, लेकिन स्पेन तटस्त रहा और दोनों पक्षों को अपने क्षेत्र का उप्योग करने की अनुमती नहीं दी